नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India और आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज भारी सुरक्षा व्यवस्था के बीच केदारनाथ धाम पहुंच गए हैं। वो आदि गुरु शंकराचार्य की प्रतिमा का अनावरण भी करेंगे। केदारनाथ में शंकराचार्य की 12 फीट लंबी और 35 टन वजन वाली प्रतिमा लगाई गई है। इसके अलावा प्रधानमंत्री 2013 की प्राकृतिक आपदा में क्षतिग्रस्त हुए शंकराचार्य के समाधि स्थल का लोकार्पण भी करेंगे। बाबा केदार के दर्शन करने के साथ ही मोदी केदारनाथ में 400 करोड़ रुपए से ज्यादा के कार्यों का लोकार्पण और शिलान्यास कर सकते हैं। प्रधानमंत्री के आगमन से संबंधित व्यवस्थाओं का जायजा लेने के लिए बुधवार को मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने केदारनाथ का दौरा किया था। इस दौरान उन्होंने देवस्थानम बोर्ड को भंग करने की मांग की। मांग कर रहे पुरोहितों और पांडा समाज के प्रतिनिधियों से भी वार्ता की। धामी ने कहा कि सभी प्रधानमंत्री का स्वागत करने के लिए तैयार हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि वो प्रधानमंत्री के आगमन से पहले तैयारियां देखने आए थे और सभी तैयारियां बेहतर हैं। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की बाबा केदार के प्रति विशेष आस्था है और श्रद्धा है। उनका Uttarakhand को दुनिया की आध्यात्मिक और सांस्कृतिक राजधानी के तौर पर विकसित करने का विजन है, जहां पूरी दुनिया के लोग आध्यात्मिक शांति के लिए आएंगे। धामी ने कहा कि आधुनिक इतिहास में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर केदारनाथ धाम का पुनर्निर्माण किया जा रहा है। सरस्वती घाट और आस्था पथ के निर्माण जैसे पहले चरण के काम हो चुके हैं, जबकि दूसरे चरण के काम शुरू हो रहे हैं। पीएम मोदी के इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा और देश भर के शिवालय, ज्योतिर्लिंग, शंकराचार्य के मठ इस दौरान केदारनाथ से सीधे जुड़े रहेंगे। तो तस्वीरें आप देख रहे हैं, आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारपुरी में रहेंगे और केदारपुरी में 400 करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया जाएगा। इसके अलावा 2013 की प्राकृतिक आपदा और जिस तरह से वो दंश लोगों ने झेला है और इसी दंश में आदि गुरु शंकराचार्य का जो समाधि स्थल था वो पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गया था। एक बार फिर से उसका नवीनीकरण किया जा रहा है, पुनर्जीवित उसे किया जा रहा है और उसका लोकार्पण शिलान्यास यहाँ पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी करेंगे और यहाँ से देश को संबोधित भी कर सकते हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। तो पांचवी बार पीएम का केदारनाथ दौरा, तैयारियां पूरी कर ली गई हैं। साफ तौर पर विजन साफ है कि आध्यात्मिक और सांस्कृतिक राजधानी के तौर पर इसे विकसित किया जाए, जहां दुनिया के लोग आध्यात्मिक शांति के लिए आएंगे। तो धामी आगे कहते हैं कि आधुनिक इतिहास में पहली बार इतने बड़े पैमाने पर केदारनाथ धाम का पुनर्निर्माण किया जा रहा है। सरस्वती घाट हो, आस्था पथ के निर्माण जैसे पहले चरण के काम हो चुके हैं, जबकि दूसरे चरण के काम शुरू हो रहे हैं। पीएम मोदी के इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण किया जाएगा और देश भर के शिवालय, ज्योतिर्लिंग, शंकराचार्य के मठ इस दौरान केदारनाथ से सीधे जुड़े रहेंगे। तो आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी केदारनाथ आ रहे हैं और केदारनाथ दौरे से पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार ये कहते हुए आए हैं कि केदारनाथ से उनका जो रिश्ता है वो काफी खास रहा है और गहरी आस्था केदारनाथ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की है। यूरोप और मध्य एशिया के तिरपन देशों के क्षेत्रों में कोरोना वायरस की एक और लहर आने का खतरा है। पहले से ही महामारी की नई लहर का सामना लोग कर रहे हैं। विशेष स्वास्थ्य संगठन ने क्षेत्रीय कार्यालय के प्रमुख डॉक्टर हेल्क्लूज ने गुरुवार को यह जानकारी देते हुए कहा कि मामलों की संख्या फिर से करीब करीब रिकॉर्ड स्तर पर बढ़ने लगी है और क्षेत्र में प्रसार की रफ्तार गंभीर चिंता का विषय भी बनी हुई है। उन्होंने डेनमार्क के कोपेनहेगन में संगठन के यूरोप मुख्यालय में पत्रकारों से कहा कि हम महामारी के उभार को लेकर एक अहम मोड़ पर खड़े हैं। उन्होंने कहा कि यूरोप फिर से महामारी के केंद्र में है, जहां हम एक साल पहले थे। डॉक्टर क्लेज ने कहा कि इसमें फर्क ये है कि स्वास्थ्य अधिकारियों को वायरस के बारे में ज्यादा जानकारी है और उनके पास इससे मुकाबला करने के लिए बेहतर उपकरण भी है। वो आगे कहते हैं कि वायरस के फैलाव को रोकने वाले उपायों और कुछ क्षेत्रों में टीकाकरण की कम दर बताती है कि मामले क्यों बढ़ रहे हैं। डॉक्टर क्लेज ने कहा कि पिछले एक हफ्ते में तिरपन देशों के क्षेत्रों में कोविड के कारण लोगों के अस्पताल में भर्ती होने की दर दोगुनी से ज्यादा बढ़ी है। उन्होंने कहा कि अगर ये स्थिति जारी रहती है तो क्षेत्र में फरवरी तक पांच लाख और लोगों की महामारी के कारण मौत हो सकती है। संगठन के यूरोप कार्यालय ने कहा है कि क्षेत्र में साप्ताहिक मामले करीब अठारह लाख आए हैं, जो पिछले हफ्ते की तुलना में छह प्रतिशत ज्यादा है, जबकि साप्ताहिक पर चौबीस हजार से ज्यादा मौतें हुई हैं, जिसमें बारह प्रतिशत की वृद्धि हुई है। एक बार फिर से कोरोना संक्रमण बढ़ सकता है। यूरोप में कोरोना का खतरा एक बार फिर से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। लगातार जो विशेषज्ञ हैं वो ये कह रहे हैं कि तिरपन देश हैं यूरोप के जिनमें कोरोना के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं और ऐसे ही हालात रहे तो आने वाले फरवरी में चार लाख से ज्यादा मौतें हो सकती हैं, जिसको लेकर उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखें, कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन जरूर करें। राजधानी दिल्ली में दिवाली के मौके पर पटाखे चलाना और उसकी बिक्री पर पूरी तरह से बैन लगा हुआ था, लेकिन जिस तरह से नियमों की अनदेखी कर पटाखे फोड़े गए हैं उसके बाद ऐसा नहीं लग रहा कि इस पर कोई बैन है। दिल्ली में देर रात तक लोग पटाखे जलाते रहे। इसकी वजह से दिल्ली का एयर क्वालिटी बेहद खराब स्तर से गिरकर गंभीर श्रेणी में पहुंच चुका है। दरअसल दिवाली की रात से पहले ही दिल्ली का एयर क्वालिटी इंडेक्स तीन सौ तिरसठ मापा गया था, जो कि बेहद खराब स्थिति में पहुंच चुका है। वहीं दिल्ली में दिवाली की रात पटाखे चलाने जाने के कारण एयर क्वालिटी इंडेक्स अब तीन सौ छियासी से आगे पहुंच गया है, यानी कि एक गंभीर स्तर पर। वहीं इसका अभी आगे खिसकना जारी है। पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की एयर क्वालिटी पुनर्नुमान एजेंसी सफर ने इस बारे में जानकारी दी है कि एक और जहां दिल्ली की हवा पड़ोसी राज्यों के खेतों में पराली जलाए जाने के कारण खराब हुई है, तो इसमें दिवाली के अवसर पर पटाखे फोड़ने से तेजी देखी गई है। देर रात लोगों ने पटाखे फोड़े हैं। बैन था पूरी तरह से, लगातार सरकार अपील कर रही थी कि पटाखों पर बैन है, सिर्फ ग्रीन पटाखे जो हैं वो लोग जला सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी लोगों ने खूब आतिशबाजियां की हैं, लोगों ने अनदेखी की और मानने के लिए लोग तैयार नहीं थे। तो ऐसे में अगर आज सुबह की आप बात करें तो दिल्ली एनसीआर से दिल्ली और दिल्ली से सटा जो एनसीआर है, यहाँ पर जो मौसम है पूरा स्मॉगी बना हुआ है। पॉल्यूशन का जो स्तर है वो लगातार बढ़ रहा है। एयर क्वालिटी बेहद खराब हो चुकी है। सुबह मौसम बिल्कुल धुंधला बना हुआ था। तो दिल्ली के कई इलाकों में एयर क्वालिटी इंडेक्स के गिरने के साथ ही आसमान धुएं से भर गया। वहीं कई जगहों पर स्मोक के कारण विजिबिलिटी पर भी काफी गहरा असर पड़ा है। दिल्ली के आसमान में धुंध की परत छाए रहने के साथ ही यहाँ कई लोगों ने गले में खुजली और आंखों में पानी आने की शिकायत की। वायु गुणवत्ता और मौसम पूर्वानुमान और अनुसंधान प्रणाली के अनुसार दिल्ली का वायु गुणवत्ता सूचकांक वर्तमान में तीन सौ छियासी पर है और आगे ये खिसक सकता है। वहीं आईआईटी दिल्ली के पास एक्यूआई तीन सौ पंचानवे दर्ज किया गया है, जबकि गुरुग्राम में तीन सौ नवासी और नोएडा के एनसीआर क्षेत्र में एक्यूआई चार सौ अड़तालीस दर्ज की गई है। अंदाजा आप लगाइए कि इस समय दिल्ली और दिल्ली के आसपास यानी कि नोएडा, गाजियाबाद, गुरुग्राम की हवा कितनी दूषित हो चुकी है। बता दें कि शून्य और पचास के बीच एक्यूआई को अच्छा, इक्यावन और सौ के बीच संतोषजनक, एक सौ एक और दो सौ के बीच मध्यम, दो सौ एक और तीन सौ के बीच खराब और तीन सौ एक और चार सौ के बीच बहुत खराब और चार सौ एक और पाँच सौ के बीच को गंभीर माना जाता है। नोएडा के हालात फिलहाल ऐसे ही बने हुए हैं। चीन में इन दिनों अफरा तफरी का माहौल बना हुआ है। चीन ने अपने नागरिकों को रोजमर्रा की जरूरी चीजों को स्टॉक करने का निर्देश दे दिया है, जिसके बाद सवाल पूछे जा रहे हैं कि ये कोरोना की वजह से है या चीन कोई नई जंग शुरू करने जा रहा है। इन दो दिनों लोगों के कदम जो हैं वो खुद ब खुद दुकानों और मॉल्स की तरफ खींचे चले जा रहे हैं। लोग जरूरत की चीजों तो जुटा ही रहे हैं, साथ ही चावल, नूडल्स, तेल और नमक जैसी जरूरी चीजों को भी जुटा रहे हैं। चीनी नागरिकों को रोजमर्रा की जरूरी चीजों का स्टॉक जुटाने के निर्देश के बाद हालात बिगड़ गए हैं। एक बीजिंग निवासी हूं चुमई ने कहा है कि मैं पैनिक में नहीं हूं, पर मुझे लगता है कि हमें पहले के मुकाबले ज्यादा अलर्ट रहना चाहिए। ताइवान के साथ तनाव बढ़ने का असर है, यानी कि कोरोना का असर नहीं है, ताइवान के साथ जो तनाव बढ़ रहा है उसका असर है। यानी चीन की जनता मान रही है कि चीन ताइवान पर हमला कर सकता है और फिर प्रतिबंधियों या युद्ध से लोगों को राशन की कमी का सामना करना पड़ सकता है। वहीं दूसरी संभावना ये है कि चीन फिर से लॉकडाउन लगाने की तरफ बढ़ रहा है। सत्रह अक्टूबर से एक नवंबर के बीच चीन में पाँच सौ अड़तीस लोकल केस सामने आए थे। लगातार टेस्टिंग और वैक्सीनेशन के बाद भी ये केस सामने आना चीन के लिए खतरे की घंटी है। दिसंबर में जब कोरोना का पहला केस सामने आया था तब चीन ने कठोर लॉकडाउन से कोरोना को खत्म किया था। अब आशंका है कि केस और बढ़े तो चीन फिर से लॉकडाउन की तरफ जा सकता है और यही डर लोगों को सता रहा है। यानी कि चीन में एक बार फिर से या तो लॉकडाउन की स्थिति हो सकती है या फिर ताइवान के साथ जंग का ऐलान चीन कर सकता है, क्योंकि चीन में लगातार लोगों को राशन इकट्ठा करते, स्टॉक करते हुए, खरीदते हुए देखा जा सकता है। आपको बता दूं कि पिछले दिनों चीन में एक मामला सामने आया था, इसके बाद लॉकडाउन लगा दिया गया था, लेकिन अब मामले जो है पाँच सौ अड़तीस हो गए। तो ऐसे में उम्मीद है कि चीन में इन दिनों अफरा तफरी का माहौल इसलिए है क्योंकि आने वाले समय में लॉकडाउन की स्थिति बन सकती है। रोशनी के त्योहार दिवाली की धूम इस बार विदेश में भी देखने को मिल रही है। कोरोना वायरस के कारण पिछले साल दिवाली की चमक फीकी पड़ गई थी। हालांकि इस साल दिवाली के मौके पर लोगों में खूब उत्साह दिखा है। दिवाली की धूम का असर इस, इस बार तो विदेश में भी देखने को मिल रहा है। ये पहला मौका है जब न्यूयॉर्क में दिवाली की थीम वाले एनिमेशन से वन वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को सजाया गया है और आतिशबाजी भी की गई। वहीं अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन और उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने दिवाली की शुभकामनाएं दी हैं। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने अपनी पत्नी के साथ एक फोटो शेयर करते हुए दिवाली की बधाई दी। उन्होंने कहा कि दिवाली की रोशनी हमें याद दिला सकती है कि अंधकार से ज्ञान और बुद्धि सच्चाई है, विभाजन से एकता, निराशा से आशा। अमेरिका और दुनिया भर में दिवाली मनाने वाले हिंदू, सिख, जैन और बौद्ध को दिवाली की शुभकामनाएं। वहीं अमेरिका की उपराष्ट्रपति कमला हैरिस ने भी लोगों को दिवाली की शुभकामनाएं दी। कमला ने कहा कि अमेरिका और दुनिया भर में रोशनी का त्योहार मना रहे लोगों को दिवाली की शुभकामनाएं। दिवाली विनाशकारी महामारी के बीच और भी गहरे अर्थ के साथ आई है। छुट्टी हमें हमारे देश के सबसे पवित्र मूल्यों को याद दिलाती है। परिवार और दोस्तों के प्यार के लिए हमारा आभार। जरूरतमंदों की मदद करना हमारी जिम्मेदारी। बुद्धि और ज्ञान प्राप्ति करने के लिए अंधकार पर प्रकाश चुनने की हमारी शक्ति, अच्छाई और दया का स्रोत बनने के लिए एक दूसरे के भीतर हमारे परिवार से आपके तक प्रकाश के सम्मान को याद रखें। बता दें कि अमेरिका समेत कई देशों में दिवाली मनाई जाती है। श्रीलंका में दिवाली के दिन सार्वजनिक अवकाश रहता है। वहीं मलेशिया में भी दिवाली को धूमधाम के साथ मनाया जाता है। दिवाली के मौके पर यूपी में राम की नगरी अयोध्या को बारह लाख दीपों से सजाया गया। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्देशन में शुरू हुए दीपोत्सव के पांचवें साल राम की पैड़ी पर एक साथ नौ लाख दिए को जलाकर अयोध्या ने अपने ही विश्व रिकॉर्ड को तोड़ते हुए नया कीर्तिमान बना लिया है। राम की पैड़ी के बत्तीस घाटों पर नौ लाख और अयोध्या के बाकी हिस्सों में तीन लाख दिए जलाए गए। तो देश भर में धूमधाम के साथ दिवाली का जो महापर्व है वो मनाया गया है।
बॉलीवुड अभिनेता शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को आज क्रूज ड्रग्स केस में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ऑफिस जाकर हाजिरी लगानी होगी। आर्यन खान जमानत पर बाहर हैं। मुंबई हाईकोर्ट ने आर्यन खान को सशर्त जमानत दी थी। इसके अनुसार हर शुक्रवार को उन्हें सुबह 11 से 2 बजे के बीच मुंबई स्थित एनसीबी दफ्तर में हाजिरी देनी होगी। आर्यन खान 30 अक्टूबर को जेल से बाहर आए थे। आर्यन की रिहाई के बाद भी कई शर्तों ला-, लागू हैं और वो शर्तें कुछ इस प्रकार हैं कि आर्यन खान जांच को जाएंगे और बिना जांच के वो बाहर नहीं जा सकते। हर शुक्रवार को उन्हें एनसीबी दफ्तर में हाजिरी भी लगानी होगी। किसी दूसरे आरोपी के संपर्क में नहीं रहना होगा। जांच से जुड़ी बातों को सोशल मीडिया पर शेयर नहीं करना होगा। आर्यन को अपना स्पेशल एनडीपीएस जमा कराना होगा। कोर्ट की इजाजत के बिना देश से बाहर वो नहीं जा सकते। अगर किसी का भी उल्लंघन होता है तो एनसीबी विशेष अदालत के पास जाकर जो जमानत है उसे वापस करने की हकदार हो सकती है। बता दें कि एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े के नेतृत्व में एक टीम ने 2 अक्टूबर को मुंबई के क्रूज पर छापेमारी की थी और ड्रग्स बरामद किया था। इसी आरोप में आर्यन खान, अरबाज मर्चेंट और मोहम्मद हमूचा को हिरासत में लिया गया था। बाद में सभी को गिरफ्तार कर लिया। इस मामले में एनसीबी ने करीब 20 लोगों को गिरफ्तार किया, जिनमें से कई लोग जमानत पर बाहर आ गए हैं। गुजरात के वालसाड जिले के वापी में देर रात एक पेपर मिल में आग लग गई। ये आग इतनी भीषण है कि करीब 6 घंटों बाद भी इस पर काबू नहीं पाया जा सकता। फिलहाल दमकल की 20 गाड़ियां मौके पर आग बुझाने की कोशिश कर रही हैं। हालांकि अभी तक आग पर से काबू नहीं पाया गया है और जानकारी मिल रही है किसी के मरने या घायल होने की जानकारी नहीं है। तो वापी में दमकल के अधिकारी अंकित लूठी ने बताया कि आग अभी भी काबू में नहीं है। कितना समय लगेगा ये कहा नहीं जा सकता। पेपर मिल लगभग 4.5 घंटे से जल रही है और पूरी तरह से बुझने से पहले सुबह तक आग जलती रहने की उम्मीद है। दमकल की गाड़ियां 20 यहां पर मौजूद हैं। यानी ये कहा जा सकता है कि देर रात ये आग लगी है और सुबह 7 बजे तक आग पर काबू नहीं पाया गया था। फिलहाल जानकारी मिली है कि पेपर मिल में कोई नहीं था। दिवाली की वजह से छुट्टी थी, जिसकी वजह से जो वर्कर थे वहां पर मौजूद नहीं थे, वरना बड़ा हादसा यहां पर हो सकता था। करीब 5-6 घंटे ये आग यूं ही धू-धू कर जलती रही। दीपावली के अगले दिन यानी कि आज गोवर्धन पूजा होगी। इस दिन गोवर्धन पर्वत, गोवर्धन यानी गाय और भगवान श्री कृष्ण की पूजा का विशेष महत्व है। इसके साथ ही वरुण देव, इंद्रदेव और अग्निदेव आदि देवताओं की पूजा का भी विधान है। गोवर्धन पूजा में विभिन्न प्रकार के अन्न को समर्पित और वितरित किया जाता है। इसी वजह से इस उत्सव या पर्व का नाम अन्नकूट पड़ा है।
इस दिन अनेक प्रकार के पकवान, मिठाई से भगवान को भोग लगाया जाता है। अन्नकूट या गोवर्धन पूजा भगवान कृष्ण के अवतार के बाद द्वापर युग से प्रारंभ हुई है। इसमें हिंदू धर्मावलंबी घर के आंगन में गाय के गोबर से गोवर्धन नाथ जी की अल्पना बनाकर उनका पूजन करते हैं। उसके बाद गिरिराज भगवान को प्रसन्न करने के लिए उन्हें अन्नकूट का भोग लगाते हैं। इस दिन मंदिरों में अन्नकूट किया जाता है। गोवर्धन पूजा करने के पीछे धार्मिक मान्यता भी है कि भगवान श्री कृष्ण इंद्र का अभिमान चूर करना चाहते थे। इसके लिए उन्होंने गोवर्धन पर्वत को अपनी छोटी उंगली पर उठाकर गोकुलवासियों की इंद्र से रक्षा की थी। माना तो ये भी जाता है कि इसके बाद भगवान कृष्ण ने स्वयं कार्तिक शुक्ल प्रतिपदा के दिन छप्पन भोग बनाकर गोवर्धन पर्वत की पूजा करने का आदेश दे दिया था। तभी से गोवर्धन पूजा की प्रथा आज भी कायम है और हर साल गोवर्धन पूजा और अन्नकूट का त्योहार मनाया जाता है। तो भगवान कृष्ण और मां लक्ष्मी की गोवर्धन के दिन पूजा की जाती है। अन्नकूट का त्योहार भी इसे कहा जाता है। और इसी के साथ फिलहाल खबरों में इतना ही। आप बने रहिए News World India के साथ।